चलिए ये क्वेश्चन आपके सामने है, बुक में शायद है ये क्वेश्चन, हाँ नहीं भी है तो कोई बात नहीं, हम पहले समझ लेते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन में नोटिंग आप बाद में करिएगा, पहले समझ लीजिए पहले पूरा क्वेश्चन, ठीक है। इसी क्वेश्चन पे पूरा चैप्टर हमारा घूमेगा आगे पीछे। और ब्रांच अगर आपको डिपार्टमेंटल समझ में आ गया तो ब्रांच से इजी है ये चैप्टर। देखिए सबसे पहले आपको कहता है कि फ्रॉम द फॉलोइंग आपको कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है, prepare accounts disclose total profit and loss to department. हमारे पास दो डिपार्टमेंट है, एक डिपार्टमेंट ए और एक डिपार्टमेंट बी। हमें प्रॉफिट एंड लॉस बनाना है, तो यानी ट्रेडिंग भी बनेगा और पी एंड एल भी बनेगा। तो डिपार्टमेंट ए का अपना स्टॉक है और बी का भी अपना स्टॉक है। फिर डिपार्टमेंट ए का अपना अलग परचेज दे रखा है, बी का, तो इसमें तो समस्या ही नहीं है। फिर डिपार्टमेंट ए का अपना सेल दे रखा है और बी का अपना परचेज रिटर्न अपना दे रखा है, परचेज रिटर्न तो इसमें से माइनस हो जाएगा। अब दे रखा है आपको कैरिज इनवर्ड, कैरिज इनवर्ड मतलब सामान खरीदने का। अब यहाँ पे टोटल दे रखा है, ये नहीं बताया डिपार्टमेंट ए का है या फिर डिपार्टमेंट बी। अगर हमें नीचे जानकारी में दे रखा हो कि ऐसे बांटना है तो वैसे बांट देंगे, नहीं तो हमने पता है कि भाई कैरिज इनवर्ड सामान खरीदने का खर्चा परचेज में ही बांटना चाहिए। अब इसके बाद देखा जाए तो हमारा सैलरी अब डिपार्टमेंट ए का है और बी का है, तो इसमें तो कोई समस्या नहीं है। अब देखा जाए तो जर्नल एक्सपेंस, अब ये खर्चे कॉमन है तो ये भाई दोनों में बंटने चाहिए। अब कैसे बंटना चाहिए ये या तो क्वेश्चन बोल दे हमें, या फिर हमने जैसे सीखा है वैसे हम देख लेंगे अभी। इसके बाद रेंट है बिल्डिंग का, जो कि दोनों में जाएगा, एडवर्टीजमेंट दोनों में जाएगा, लेकिन कैसे जाएगा देखना पड़ेगा। इंश्योरेंस, इसके बाद जर्नल एक्सपेंस, डिस्काउंट अलाउड, ये कुछ खर्चे ऐसे हैं जो कि कॉमन दे रखे हैं, जो कि ये नहीं कह सकते कि डिपार्टमेंट ए का है या फिर डिपार्टमेंट बी का है। आगे देखा जाए तो डिस्काउंट रिसीव भी क्या दे दिया, कॉमन दे दिया, कॉमन मतलब मिक्स दे दिया। अब आप पता करो कि कौन सा कहाँ जाएगा। एडजस्टमेंट कहता है goods transfer from A department to B department, इसको हम अभी स्टार लगा लेते हैं, हम बाद में देख लेंगे, अभी समझ भी लेंगे। कहता है general salary are to be allocated equally, जो जनरल सैलरी है वो इक्वली एलोकेटेड हो जाएगा। Sorry, general salary are to be, अब जनरल सैलरी की बात करें तो ये जनरल सैलरी तो गिवन है, सिर्फ जनरल होगा, ये सैलरी गलत आ गया ना, तो जनरल जो है ये सैलरी गलत हो गया, यहाँ से हटा देते हैं। तो जनरल जो है वो आपका बराबर बराबर बढ़ जाएगा ग्यारह हजार छह सौ जो दे रखा है, ठीक है। आगे कहता है allocation carriage inward and discount receives suitable basis. कहता है भैया जो कैरिज इनवर्ड है यानी जो सामान हमने खरीदा है उसका किराया और जो डिस्काउंट रिसीव किया है, जो इसमें बेस्ट लगता है रेशो में बांटना वो, तो इसका बेस्ट क्या होगा, सामान खरीदने को परचेज रेशो में होना चाहिए, और डिस्काउंट रिसीव कब होता है वो भी परचेज करते टाइम पे होता है, ये भी किस रेशो में होना चाहिए, परचेज रेशो में ही होना चाहिए।
आप देख सकते हैं, इसमें भी आपको मिल जाएगा। क्या सर? कैरेज इनवर्ड कहाँ गया, परचेज, परचेज कहाँ गया, ये रहा। कहता है कैरेज और परचेज डिस्काउंट रिसीव। अगर वैसे ना समझ में आए तो आप इसकी मदद ले सकते हो, ठीक है। आगे कहता है क्या, the area occupied by the ratio three to two. अब थ्री टू टू का रेशो है, यानी डिपार्टमेंट ए थ्री और डिपार्टमेंट बी टू, तो जो रेंट है वो इस एरिया रेशो में बढ़ जाएगा। आगे क्या कहता है, इंश्योरेंस प्रीमियम कंप्रेहेंसिव पॉलिसी है, एलोकेशन बीइंग आपका इनकन्वीनियंट। मतलब भैया इंश्योरेंस जो दे रखा है ये एक कंप्रेहेंसिव पॉलिसी है, इसको बांटना आसान नहीं है, आप नहीं बांट पाएंगे इसको, तो नहीं बांट पाएंगे तो हम इसे जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में ले जाएंगे। आगे कहता है the closing stock of the two department where A का अपना दे दिया और बी का, अब कोई समस्या ही नहीं भाई, क्लोजिंग स्टॉक दे दिया तो। आगे कहता है allocation of advertisement expense and general expense जो होगा हमारा वो होगा किस बेसिस पे, general expense discount allowed in the ratio of sales. तो ये पता ही चल गया। तो देखो कुछ के बारे में बताया और कुछ के बारे में। अब चैलेंज आता है पहले वाला। कई बार ऐसे होता है जनरली आप देखोगे, जैसे कि मैंने अभी बताया कि तीन डिपार्टमेंट हैं और मैंने तीनों डिपार्टमेंट को सेपरेट कर दिया है। तो कई बार कुछ कस्टमर यहाँ पे आ गए और वो कस्टमर ना किड्स डिपार्टमेंट में, जैसे कि मैंने एग्जांपल लिया, वो जाना ही नहीं चाह रहा, बोल रहा हम नहीं जाएंगे भाई, वो आप यहीं मंगवा दो, ठीक है, हम नहीं जाएंगे, आप यहीं मंगवा दो। तो जब यहां मंगवाएगा तो ये डिपार्टमेंट जो मान लेते हैं ए बी सी है, तो ए डिपार्टमेंट इससे सामान यहां पे ले आएगा और बेच देगा। तो एक तरीके से देखा जाए तो सी डिपार्टमेंट ने ए को सामान बेच दिया है। तो इसको बोलते हैं गुड्स ट्रांसफर करना। इसको क्या बोलते हैं, एक डिपार्टमेंट। तो ज-, इस सिचुएशन में क्या होगा, इसके लिए सेल्स माना जाएगा और इसके लिए क्या माना जाएगा, परचेज माना जाएगा। इसमें भी प्रॉफिट वाला कॉन्सेप्ट हो सकता है। तो ये जो इंटर डिपार्टमेंट है अभी क्लियर हो जाएगा। पहले एक बार आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए, बताइए कोई डाउट है तो। क्वेश्चन देखिए सामने है, अगर क्वेश्चन एक बार जरूर पढ़। तो जर्नल पी एंड एल में भी ज-, डाल सकते हैं बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे बोला हुआ है ना जर्नल को इस रेशो में बांटना है। जब इसने बोल दिया है तो फिर हमें सोचना ही नहीं है जर्नल पी एंड एल में। नहीं दिया हुआ तो आप ले जाइए फिर जर्नल में। और एक अकाउंटिंग चार्ज ऐसा है जो कि नहीं बताया है, तो अकाउंटिंग चार्ज वेरी सिंपल, मैंने बोला फाइनेंस के जितने भी खर्चे होते हैं वो नहीं बढ़ता, क्योंकि अकाउंटेंट को कितनी कहाँ की जर्नल एंट्री कितनी कर रहा है वो गिनना पॉसिबल तो।
नहीं है ना कि भाई जैसे कि मान लेते हैं आज की सेल्स डिपार्टमेंट ए की ज़्यादा हो गई, बी की कम हुई, तो कैसे बांटे, फिर कल ज़्यादा हो गई, परसों ज़्यादा हो गई, अगले महीने ज़्यादा हो गई, तो फिर पॉसिबल नहीं। तो उसको बोलते हैं भाई तू जर्नल में चले जा, फाइनल हमें प्रॉफिट देखना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ तक सभी को क्लियर है? आ, और किसी बच्चे का कोई डाउट? सभी को क्लियर है? तो हम जो ट्रेडिंग और पी एंड एल बना लेंगे ना, एक ही साथ बना लेंगे, ऐसा नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा इसके अंदर कुछ करने वाले हैं, एक ही साथ हम तीनों कॉलम बना लेंगे, ठीक है सर। तीनों कॉलम का मतलब ये हो जाएगा टोटल का कॉमन वाला, ये हो जाएगा ए का, ये हो जाएगा बी का, एक ही बार में काम खत्म। और सेम इधर हो जाएगा। हमें बार बार ना अलग अलग बनाने में बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि ए के लिए अलग कॉलम, बी के लिए अलग कॉलम, सी के लिए अलग कॉलम, तो दिक्कत है वो। हम इसी में देखो कैसे मैनेज करेंगे, आपने भी ऐसे ही करना है, ठीक है। हमने बना लिया, इसे जनरली लिखेंगे, बस इसमें लिखेंगे trading, trading and profit and loss account, ठीक है। यहाँ पे आ गया डिपार्टमेंट ए, यहाँ आ गया बी, यहाँ टोटल आ गया, मतलब जर्नल हो गया एक तरीके से। ये पर्टिकुलर और ये ए और बी और ये टोटल, ठीक है, और यहाँ पर्टिकुलर, ये डेबिट हो गया और ये क्रेडिट। हर एक स्टूडेंट को क्वेश्चन क्लियर है, नहीं है तो फिर भी मैं पढ़ता जाऊंगा और आपको क्लियर होता जाएगा, ठीक है। अब सबसे पहले क्या आता है, ट्रेडिंग अकाउंट। तो मैं, मेरा मानना है जैसे हम पहले करते थे जनरली कि भैया इतने में हमारा ट्रेडिंग आ जाएगा और फिर बाकी नीचे पी एंड एल, लेकिन यहाँ पी एंड एल के बाद भी एक जनरल पी एंड एल भी बनेगा। या तो हम यहीं बना लेंगे अगर लाइन नीचे बचता है, नहीं तो हम अलग पेज पे बना लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं, आपको पता है टू ओपनिंग स्टॉक, यानी इस चैप्टर को सीखने के लिए फाइनल अकाउंट की नॉलेज होनी जरूरी है, क्योंकि मैं यहाँ पे ये नहीं समझाऊंगा कि डायरेक्ट एक्सपेंस ये होता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस ये होता है, सैलरी पी एंड एल का पार्ट है, वेजेस आपका ट्रेडिंग का पार्ट है, क्योंकि ये आपको फाइनल अकाउंट में ही सीखने को मिलेगा। तो ओपनिंग स्टॉक, अब ओपनिंग स्टॉक देखा जाए तो ए का जो है दैट इज पंद्रह हजार दो सौ, दस हजार आठ सौ, ठीक है। अब जो टोटल होगा वो छब्बीस हजार आठ सौ, कितने, छब्बीस हजार ही हो जाएगा। ये ओपनिंग स्टॉक लिख दिया, यानी हमने ओपनिंग स्टॉक का काम कंप्लीट। परचेज जो होगा यहां पे लिखेंगे लेकिन वहां पे क्या था, एक ही आइटम था तो एक ही जगह हम परचेज में से परचेज माइनस कर देते थे। अब यहाँ पे हम परचेज ना लिख के मैं डायरेक्ट माइनस बाहर ही करके लिख लूंगा, क्योंकि यहाँ पॉसिबल नहीं है कि मैं यहाँ परचेज लिखूं फिर माइनस करूं, फिर दो दो बार करना पड़ जाएगा आपको, ठीक है ना। तो मैं यहाँ परचेज या नेट परचेज लिख देता हूँ और इसको वर्किंग नोट के तरीके से बाहर लिख लेंगे, दैट इज नेट परचेज, ठीक है। और मैं यहाँ पे ए डिपार्टमेंट का परचेज और बी डिपार्टमेंट का परचेज, ए का परचेज कितना है सेवन फाइव और इसका परचेज कितना है सिक्स नाइन। जब इसमें से परचेज रिटर्न का नंबर आएगा तो माइनस करके मैं डायरेक्ट दिखा दूंगा, ठीक है। अब आगे देता है आपका कैरेज इनवर्ड, कैरेज इनवर्ड भी आपका ट्रेडिंग का हिस्सा है तो इसलिए यहाँ लिख देते हैं टू कैरेज। अब सर कैरेज को किस रेशियो में बांटना है इनवर्ड को, क्वेश्चन ने कहा सूटेबल आपके अपने नॉलेज के हिसाब से, तो भैया कैरेज इनवर्ड तो परचेज के रेशियो में बनता है, तो जब तक परचेज का रेशियो नहीं निकलेगा तो कैरेज इनवर्ड का भी नहीं निकलेगा, और परचेज का रेशियो पहले परचेज रिटर्न माइनस करेंगे तो निकलेगा जाके हमारा, ठीक है। इसके बाद क्या है हमारा, सैलरी है पहले, तो सैलरी तो पी एंड एल का पार्ट है, तो टू सैलरी। अब सैलरी ए का अपना अलग दे रखा है नौ हजार और आठ हजार पाँच सौ और टोटल सत्रह हजार, ठीक है। अब आगे आ जाते हैं, बाकी टोटल वाला कॉलम ना भी बनाओ तो चलेगा, वो तो हम बस अपनी नॉलेज के लिए बना के चल रहे हैं। अब आगे आ गया जर्नल। अब जर्नल खर्चा है ये, तो कहाँ जाएगा जर्नल, टू जर्नल। अब जर्नल को बोला गया है वन इस टू वन में, तो कितने कितने हो जाएंगे, तो फाइव एट डबल जीरो। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर ये ट्रेडिंग में भी आ सकता है, तो जर्नल मैं एज अ एक्सपेंस इनडायरेक्ट मान के चल रहा हूँ, डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं मान रहा। टोटल आ गया हमारा, ठीक है। जर्नल के बाद आ जाते हैं हम रेंट एंड रेट्स, ठीक है। जर्नल आ गया रेंट एंड रेट्स, तो रेंट भी यहीं का पार्ट है, और रेंट भैया किस रेशियो में बटेगा, एरिया के बेसिस पे। तो रेंट एंड रेट्स जो है हमारा टोटल दे रखा है हमें, कितना दे रखा है टोटल, हमें टोटल दे रखा है रेंट एंड रेट्स छः हज़ार, और छः हज़ार को एरिया के बेसिस में बांटना है, यानी छः हज़ार थ्री इस टू टू में बांट देंगे। तो थ्री इस टू टू के रेशियो में जब बांटा जाएगा, थ्री इस टू टू के रेशियो में बांटा जाएगा, छः हज़ार divided by five into three, तो छत्तीस सौ और टू चौबीस सौ, ठीक है। इसके बाद आगे देखा जाए इंश्योरेंस, इंश्योरेंस तो मना ही कर दिया था। एडवर्टीजमेंट, तो टू एडवर्टीजमेंट, टोटल कितने का है एडवर्टीजमेंट सर? इक्यासी सौ। और क्वेश्चन में क्लियर बोला हुआ है ये एडवर्टीजमेंट जो बचेगा, नीचे कहता है कि एडवर्टाइजिंग वगैरह सब कुछ सेल्स रेशियो में बांटिए, तो सेल्स आएगा तब बांट पाएंगे, अभी ऐसे ही छोड़ देते हैं। इसके बाद हमारा डिस्काउंट अलाउड, तो ये भी सेल्स में जाएगा, अभी लिख लेते हैं हम। डिस्काउंट कितने रुपए का है? अठारह सौ, ये भी सेल्स रेशियो एक बार लिख लें फिर आ जाएगा। इसके बाद है अकाउंटिंग चार्ज, वो अलग जाएगा, ठीक है। अब आगे आ जाते हैं साइड में, क्रेडिट साइड में सेल्स है, तो सेल्स अलग अलग लिख लेते हैं। बाय सेल्स गिवन है आपको, दैट इज सेल्स जो गिवन है वो एक लाख और अस्सी हजार, तो ये आ गया एक लाख अस्सी हजार, ठीक है। परचेज रिटर्न है तो माइनस कर लेते हैं, चलो परचेज रिटर्न ग्यारह सौ रुपये और आठ सौ रुपये, तो इसका कितना आ गया सेवेंटी फोर थाउजेंड और इसका सिक्सटी नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ ले लेते हैं सेवेंटी फोर थाउजेंड और सिक्सटी, तो अब रेशो आ गया इसका हमारा, देखा जाए तो रफली आइडिया आपको रेशो का लग जाएगा seventy nine, seventy four is to sixty nine, zero zero काट दिया हमने। अब इसको बांटने का कैलकुलेटर पर क्या तरीका होता है, बहुत सिंपल रहता है। पहले आप दोनों को जोड़ लीजिए, क्या सेवेंटी फोर प्लस सिक्सटी नाइन जोड़ लीजिए, ये याद रखना है। वन फोर्टी थ्री आ गया। अब हमें क्या करना है, हमें बांटना क्या है, कैरेज। कैरेज का टोटल कितना है हमारा अट्ठाईस साठ, तो ध्यान दीजिएगा। तो अब मैंने अट्ठाईस साठ लिखना है और डिवाइड का सिंबल प्रेस करना है। अब डिवाइड किससे करना था, one one four three, one four three, ठीक है। उसके बाद हमें इक्वल टू नहीं करना, देखो पहले मैंने डिजिट लिखा फिर डिवाइड करा फिर इनटू का सिंबल करना है हमें। अब इसके बाद पहला रेशियो क्या है सेवेंटी फोर, तो सेवेंटी फोर और इक्वल टू करो, सीधा आ जाएगा चौदह सौ अस्सी, कुछ नहीं करना अभी। उसके बाद दूसरा कितना है सिक्सटी नाइन, फिर सिक्सटी नाइन इक्वल टू करो, आ जाएगा तेरह सौ अस्सी। यानी आपको बार बार करने की कोई जरूरत ही नहीं है। अगर और कोई भी रेशियो होता आप करते जाएंगे वो, ये सिर्फ कैलकुलेटर पे होगा और कैलकुलेटर आपके एग्जाम में अलाउड है। और कौन सा कैलकुलेटर है आप देख पा रहे हो मेरे सामने एक जनरल कैलकुलेटर आता है, तो इस टाइप का ही कैलकुलेटर आपको लेके चलना पड़ेगा। ये बांटने में बड़ा आसानी होता है हमें, ठीक है। ऐसे ही यहाँ तक बट गया। अब एक मैं बांटूंगा, एक आप ट्राई करोगे बांट के, ठीक है। अब सेल्स का रेशियो क्या है हमारा, आ, एक लाख और अस्सी हजार, यानी अगर मैं इसको सिंपल बात करूं तो दस इस टू आठ आ गया, ठीक है। इसको और भी छोटा किया जा सकता है देखा जाए तो, ठीक है ना, पाँच और चार, लेकिन हम इतने में नहीं जाते, दस आठ पे बांट लेते हैं। तो हमें बांटना कितना, इक्यासी सौ और दस और आठ दोनों को जोड़ो पहले, जो कि आएगा अठारह। तो डिवाइड का सिंबल करके अठारह और इनटू का सिंबल प्रेस करना, इक्वल मत दबाना आप।
फिर से देख लो आप, इक्यासी सौ डिवाइडेड बाय अठारह और इनटू का सिंबल प्रेस करना है आपको। अब हमारा पहला रेशियो क्या है, दस, अब इक्वल टू यानी पैंतालीस सौ। दूसरा रेशियो क्या है, आठ और इक्वल टू जितने भी होंगे बढ़ते जाएंगे छत्तीस सौ। अगले वाले को कैसे करेंगे, अठारह सौ को, सर अठारह सौ डिवाइडेड बाय कितना है, अठारह इंटू, अब पहला क्या है हमारा दस, तो ये आ गया हमारा एक हजार, और दूसरा क्या है आठ को प्रेस और इक्वल टू ये आ गया आठ सौ। प्रैक्टिस करोगे आपको समझ में आ जाएगा। ये थोड़ा सा काम क्या हो गया हमारा, आसान हो गया। बार बार जो डिवाइड मल्टीप्लाई डिवाइड मल्टीप्लाई करते हैं, तो हमने सब कुछ बांट दिया है तकरीबन तकरीबन। ऐसे कुछ खर्चे हमें हैं जैसे कि एक इंश्योरेंस और एक अकाउंटिंग चार्ज जो कि नहीं बांट पाए, तो उसको हम कहाँ ले जाएंगे, जनरल पी एंड एल में ले जाएंगे। ठीक है, उसको कहाँ ले जाएंगे, जनरल पी एंड एल में। और एक एडजस्टमेंट रह गया, that is adjustment number A. तो मैंने कहा कि जब कभी भी गुड्स ट्रांसफर किसने किसको किया है ये चेक करो। तो कहता है ए ने बी को किया है भाई, तो ए ने बी को किया है तो ए के लिए तो सेल्स होगा ना, तो बाय साइड में आ जाएगा गुड्स ट्रांसफर, कितने का, पांच हजार है, पचास हजार, पांच हजार है। और किया किसको है, बी को, तो बी का खरीदा हुआ माना जाएगा ये, टू गुड्स रिसीव पांच हजार। ये टोटल कर लेंगे अभी, फिर जनरल टोटल आ जाएगा। ठीक है, अब क्या रह गया हमारा बांटना, discount receive P and L के इधर आएगा बाय डिस्काउंट रिसीव भी परचेज के रेशियो में बटेगा, जो कि टोटल हमारा डिस्काउंट रिसीव कितना है चौदह सौ तीस। चौदह सौ तीस को बांटते हैं, चलो चौदह सौ तीस कितना बताया था, वन फोर्टी थ्री है ना। किस रेशियो में बांट रहे हैं मैं नीचे लिख देता हूँ, seventy four is to sixty nine into, अब आ जाएगा सेवेंटी फोर, तो ये आ गया सात सौ चालीस और सिक्सटी नाइन तो छः सौ नब्बे, ये देखिए। ठीक है, और क्या रह गया बांटना, जनरल एक्सपेंस, वो नहीं बांटा। चलिए आ जाइए, किस रेशियो में बटेगा, जनरल एक्सपेंस सेल्स के रेशियो में बांटा जाएगा। टोटल जो जनरल एक्सपेंस है that is fifty four hundred, total general expense है fifty four hundred, fifty four hundred अठारह इंटू में दस यानी तीन हजार और चौदह सौ, नहीं चौबीस सौ।
ठीक है, ये भी बांट दिया, सारा एडजस्टमेंट हो गया। क्या आपको स्टॉक वाला समझ में आया? यानी एक डिपार्टमेंट जब दूसरे को भेजेगा तो जो भेज रहा है उसके लिए सेल मान लेना, यानी बाई में लिख देना, और जो ले रहा है उसके लिए परचेज मान के कर देना, ठीक है। अब चलो यहाँ भी टोटल कर देते हैं, इन दोनों का टोटल करेंगे तो क्या आ जाएगा, और फिर हम ग्रॉस प्रॉफिट निकाल देंगे। ये आ गया 143 और ये 5000, ठीक है। अब हम ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बना ही रहे हैं तो ये ए का टोटल हो जाएगा 1,05,000 और ये 80,000 और ये 1,05,000 और ये 80,000, टू ग्रॉस प्रॉफिट आ गया है ना। अब एक डिपार्टमेंट का अलग अलग आ जाएगा, 1,05,000 माइनस में 15,200 माइनस में 74,000 माइनस में 1,400, ये आ गया हमारा 143.20। ऐसे बी का निकाल लेंगे, 80,000 माइनस में दस आठ सौ, सिक्सटी नाइन थाउजेंड, ये लॉस आ जाएगा। ये क्या आएगा, लॉस आएगा सर ये, क्योंकि ये साइड ज़्यादा है इसका। तो देखा जाए तो दस आठ सौ सिक्सटी नाइन थाउजेंड, ये आ गया छियासी एक सौ अस्सी और छियासी एक सौ अस्सी। तो अब देखो इसका लॉस आ गया। आप हर किसी को सेपरेट सोचना, आप ऐसा एक बार देखिएगा।
financial account class, ठीक है। चलिए हमने यहाँ तक ऐड कर लिया था, तो लॉस जो आएगा लिखेंगे बाय लॉस, और बाय लॉस आ गया 6180। अब इन टोटल जर्नल भी कर लो तो देखो प्रॉफिट ज़्यादा है लॉस कम है तो इधर ही आएगा। टोटल आ गया इसका हुआ। अभी एक चीज़ रह गया, सॉरी एक पॉइंट रह गया, दैट इज क्लोजिंग स्टॉक। ये तो लिखना भूल ही गए क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। तो पहले क्लोजिंग स्टॉक लिख लें हम, अब लॉस प्रॉफिट हम बाद में देखेंगे, अब दोनों साइड ही प्रॉफिट आ जाएगा। तो बाय क्लोजिंग स्टॉक, अब ए का कितना दे रखा है आपको सत्रह आठ सौ और बी का पंद्रह हजार छः सौ। अब तो प्रॉफिट ही आ जाएगा दोनों से। अब ये टोटल भी चेंज हो जाना है अब। चलिए एक लाख पाँच हजार और one seventy, one twenty two eight hundred, one twenty two eight hundred minus पंद्रह दो सौ minus seventy four thousand minus चौदह, ये आ गया बत्तीस एक सौ बीस, ठीक है। अस्सी हजार, तो ये आ जाएगा ninety five six hundred, ninety five क्या आ गया ninety five six hundred minus में minus sixty nine thousand minus ये नाइन फोर टू जीरो। अब टोटलिंग का भी देख लो, एक अस्सी सत्रह आठ सौ और प्लस में पंद्रह छः सौ, ये आ गया हमारा तैंतीस चार सौ प्लस एक अस्सी दो तेरह चार सौ, दो तेरह चार सौ माइनस में छब्बीस हजार वन फोर्टी थ्री और अट्ठाईस सौ साठ, ये आ गया छत्तीस पाँच सौ चालीस।
अलग आ रहा है ये। और बत्तीस और नौ कितने हो रहे हैं? सेम आना चाहिए ये। टोटल एक बार देखो, एक अस्सी और तीन, आठ तीन ग्यारह, छब्बीस हजार, एक तरतालीस, पाँच हजार और अट्ठाईस सौ साठ, एक दो तेरह चार सौ, छब्बीस हजार, पाँच हजार और अट्ठाईस सौ साठ।
आपने ना पाँच हजार थोड़ा लिया है गुड्स ट्रांसफर वाला।
इधर
क्रेडिट साइड है ना, आपको बाय गुड्स ट्रांसफर आपको।
ओके ठीक है, वही पाँच हजार का फर्क आ रहा है। ये पाँच हजार इधर लिखना भूल गए तो ये अठारह हो जाएगा, है ना, और ये अठारह हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, forty one four two zero. ठीक है, अब ग्रॉस प्रॉफिट इधर लिख देते हैं बाय जीपी, जैसे ट्रेडिंग अकाउंट था नॉर्मल है, इकतीस एक सौ बीस नाइन फोर टू जीरो और फोर वन फोर टू जीरो। ठीक है, हालाँकि टोटल वाला कॉलम बनाना मैंडेटरी नहीं है। चलिए अब यहाँ पे निकाल लेते हैं किसका लॉस और किसका प्रॉफिट। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो इकतीस एक सौ बीस प्लस सेवन फोर जीरो, ये आ गया हमारा इकतीस आठ सौ साठ, इकतीस आठ सौ साठ और to net profit, net profit इसको ट्रांसफर करेंगे जीएल में, जनरल प्रॉफिट एंड लॉस। ठीक है, माइनस में नौ हज़ार, माइनस फिफ्टी एट हंड्रेड, माइनस छत्तीस सौ, माइनस पैंतालीस सौ, माइनस एक हज़ार और माइनस तीन हज़ार, ये आ गया फोर नाइन सिक्स जीरो। ठीक है, अगला देखते हैं, अगला लॉस है, ये आ गया तेईस पाँच सौ, तेईस पाँच सौ और ये बाय में नेट लॉस आ गया। अब देखा जाए minus nine four two zero minus क्या ये क्या ये नेट प्रॉफिट बोल रहे हो? हम्म हम्म
फाइव जीरो है।
फोर वन फाइव आएगा, फाइव फोर जीरो, चलो अभी इसका तो यूज़ नहीं है। Four one five five zero या five four zero, five four zero, चलो इसका तो यूज़ किया नहीं है, देख लेते हैं। फोर वन फाइव फोर जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया हमारा लॉस, दैट इज तेरह तीन सौ नब्बे, बस टोटलिंग चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इन टोटल में देखें तो हमारा तेरह हजार और उनचास, तो देखा जाए तो नेट लॉस ही रहेगा अगर हम टोटल काउंट करते हैं तो। यह आ गया पचास चार सौ और ये आ गया पचास चार सौ, माइनस में इकतालीस चालीस और माइनस में चौदह सौ तीस, चौदह सौ तीस, तो चौहत्तर तीस का फाइनल लॉस आया, ठीक है। मतलब टोटल लॉस कह लें दोनों में, क्योंकि इसका प्रॉफिट आया उनचास साठ का और इसका लॉस आया, तो आप अल्टीमेटली देखोगे तो नेट में हमें क्या हुआ दोनों डिपार्टमेंट। लेकिन अभी भी डिपार्टमेंट का काम खत्म नहीं हुआ, क्योंकि अब हमारा है जर्नल। अब मैं जर्नल इसी के नीचे बना लेता हूँ, जर्नल इसी के नीचे बना लेते हैं, ठीक है। एक सिंपल सा, इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं और यहाँ समझाने के लिए बना देता हूँ जर्नल, ताकि क्रॉस करने में आपको ना इजी हो जाए कि इधर से अमाउंट इधर जा रहा है। जर्नल बनाएंगे तो उसमें अब डिपार्टमेंट ए और बी नहीं लिखना, वो तो अब कॉमन हो गया सारा हमारा। तो ये हमारा पुराने वाला पी एंड एल का तरीका रहेगा। इसके ऊपर लिख रहा हूं मैं जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। अब इधर पर्टिकुलर फॉर्मेट वही रहेगा, अमाउंट और अमाउंट, ठीक है। अब देखा जाए तो सबसे पहले हमारे जो लॉसेस हैं उनको ले लेते हैं। तो टू कौन सा है हमारा, डिपार्टमेंट बी का लॉस, लॉस इधर आ जाएगा दैट इज तेरह, या फिर आप अलग-अलग इधर इधर कर लें, दो तरीके हैं देखिएगा, तेरह तीन सौ नब्बे, एक तो इधर लिख लूं और प्रॉफिट को मैं इधर डाल दूं, या फिर दूसरा ऑप्शन है कि भैया जब लॉस ही ले रहे हैं तो हम टोटल का क्यों ना ले लें, क्योंकि आगे तो टोटल ही जाना है सीधा, समझे। या तो इसको इधर भी ले जाएंगे और इधर भी लेंगे, या फिर टोटल को ले लेंगे। अब यहाँ पे क्या डाल देंगे सर, अकाउंटिंग चार्ज जो रह गया था, ठीक है। कितने रुपए थे अकाउंटिंग चार्ज हमारे, पाँच सौ रुपये। और क्या मना कर दिया था, नहीं हो सकता, इंश्योरेंस।
और इंश्योरेंस कितने का था हमारा, एक हज़ार। अब हमारा नेट में लॉस आ गया। अब इससे हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, इससे मुझे इतना समझ में आ रहा है कि भाई डिपार्टमेंट बी को बंद कर देना चाहिए अगर ज़्यादा समय से लॉस चल रहा है, क्योंकि वो तो लॉस में जा रहा है। डिपार्टमेंट ए को मत बंद करिए क्योंकि ए में तो अभी भी प्रॉफिट है हमारा। ओवरऑल नेट लॉस हुआ लेकिन वजह बी ही है इसका भी। चौहत्तर सौ तीस प्लस पाँच सौ प्लस एक हज़ार, eight nine three zero, eight nine three zero, और बाय में लिख दोगे नेट लॉस एट नाइन थ्री जीरो। तो ये ओवरऑल हमारा क्या था, एक पूरा क्वेश्चन था डिपार्टमेंटल का आपके सामने। देखिए ओवरऑल पूरा क्वेश्चन डिपार्टमेंटल का। हाँ, क्लोजिंग स्टॉक लिख लिया है, चेक करिए। ऊपर देखो इकतीस सात सौ चालीस है या बत्तीस सात सौ चालीस है, वो भी चेक करो, क्योंकि हमने तो टोटल पे निकाला ना। बत्तीस एक सौ बीस और मैंने इकतीस ले लिया है, ठीक है। ये बत्तीस है, मैं यहाँ लाते लाते इसको इकतीस कर दिया था, ठीक है। ये बत्तीस है इसलिए, और ये बत्तीस है तो ये भी बत्तीस हो जाएगा, क्योंकि मैं टोटल से काउंट किया गया यार, थोड़ा सा मिस्टेक दिख रहा था, ठीक है। क्लियर है सभी स्टूडेंट को?